हे गाईज मैं हूँ आश और आप देख रहे हैं Zebra Tech Play आज की जो हमारी वीडियो है वो ट्रेमर्स के उपर होने वाली है इसमें हमने तीन सेलेक्टिड ट्रेमर्स लिए हैं जो की काफी अच्छे हैं और बजट के हिसाब से इनकी बिल्ड कॉलिटी भी बहुत ही जादा अच्छी है और यह ट्रेमर्स आप अगर एक बार परचेस करते हैं तो बिल्कुल आप इनने ब्लाइंडली परचेस कर सकते हैं इन तीनों ट्रेमर्स के लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा वहां से आप ट्रेमर्स परचेस कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम ले ले लेते हैं एमाई के ट्रेमर्स को MI के Trimmer की अगर बात करें Build Quality की तो Build Quality की बहुत ही ज़ादा अच्छी है Finishing की बात करें, Look की बात करें तो Look में भी यह काफी लाजबाब है और इसका जो Blade है वो एकदम Flat है तो इसमें आपको थोड़ इसी Problem आ सकती है अगर आप मूच बनाते हों तो इसमें थोड़ इसी Problem आ सकती है अगर फिलिक्स के मुकाबले बात करें तो फिलिक्स में जो इसका Top का जो Save होता है वो थोड़ा Oval Type का होता है लेकिन MI में Flat होता है तो मूच बनाने में थोड़ इसी मामली इसी दिक्कत आ सकती है वरना कोई ऐसी दिक्कत नहीं है और अगर चार्जिंग की बात करें चार्जिंग इसकी बहुत ही जादा अच्छी है और फास्ट चार्जिंग है इससे आप दो घंटे चार्ज करके 30 मिनट अराम से चला सकते हैं और इसकी चार्जिंग सिस्टम में ये यूएसबी केबिल से चार्ज होती है आप यूएसबी के तुरूँ से चार्ज कर सकते हैं इसके ब्लेट की बात करें तो इसका ब्लेट जो है वो स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है और इसके अंदर एक सबसे बड़ा एडवांटेज आपको ये मिल जाता है कि आप इसे सेविंग के बाद दो सकते हो क्योंकि ये वाटर प्रूफ है और इससे में इसका जो मार्केट प्राइज है वो 1200 का मार्केट में प्राइज है और इसके अंदर आपको जो warranty मिलती है वो एक साल की warranty मिलती है और इसके बाद जो हमारा second है उसे हम ले लेते हैं वो हमारा nova का है nova का trimmer ये भी काफी अच्छा trimmer है इसमें आपको जो blade देखने को मिलता है वो titanium coated blade होता है जो काफी अच्छा build होता है काफी time use करने के बाद भी ये वैसे ही चमकता रहता है इसकी अगर charging की बात करें तो आप इसे 4 गंटे charge करके 30 मिनट तक आसानी से use कर सकते है लेकिन M.I. के मुकाबले इसकी जो financing है वो कम है इसकी अगर हम बात करें price की तो इससे में इसका price 650 है market में और इसका जो price है वो उपन नीचे होता रहता है बाकिया price चेक कर सकते हैं लिंक description में मैंने दे रखा है वहां से आप तीनों ट्रेमर्स के price चेक कर सकते हैं और इसकी अमें warranty मिलती है वो 2 साल की warranty मिलती है जहां पर हम M.I. में 1 साल की warranty मिलती है इसके बाद हम बात कर लेते हैं थाड्रेमर की जो कर फिलिप्स का है और इसकी build quality की बात करें तो build quality आपकी बहुत ही ज़ादा ची है और इसमें हमें जो बिलेट देखने को मिलता है वो ओल सेप का बिलेट होता है जो के बहुत ही कमफर्टेबल रहता है सेविंग के लिए और इसके साथ हमें मिल जाता है यूएसबी केबल मिलता है एक मीटर का प्लैस साथ में चार्जर भी मिल जाता है और इसके अंदर एक नि लिंक में जाके वहाँ से चेक करके परचेस कर सकते हैं, प्राइज उपर नीचे होता रहता है, और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, तो प्लीज यार वीडियो को लाइक मार देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, तब तक के लिए बाई, all the best.